नमस्कार, सुस्वागतम, आभार, अभिनंदन। मैं Pandit Nitin Shastri आप सभी दर्शकों का आज के एपिसोड पर हार्दिक स्वागत करता हूं और उम्मीद करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सभी के ऊपर बनी रहे। हमारे क्षेत्र में लगातार इंटरनेट पर बैन जारी है। हरियाणा सरकार की तरफ से, भारत सरकार की तरफ से जो है हमारे क्षेत्र में अभी इंटरनेट सेवाओं को प्रतिबंधित किया हुआ है, जिसके कारण हम आपके लिए रेगुलर एपिसोड्स नहीं लेकर आ पा रहे हैं। उसके लिए हम आपसे बहुत क्षमा चाहते हैं। तो प्यारे बंधुजनों, आज का यह एपिसोड बहुत ही खास होने वाला है। आज मैं आपको एक ऐसा टोटका बताने वाला हूं जिसको करने के बाद आपकी लाइफ की जो प्रॉब्लम्स हैं उनसे आपको मुक्ति मिलना शुरू होगा। बहुत सारे भक्त कमेंट करते हैं कि गुरुजी हमारे पास पैसे की बहुत समस्या रहती है। कई सारे भक्त कमेंट करते हैं कि गुरुजी हमारा रोज़गार अच्छा नहीं चलता। कई सारे भक्त पूछते हैं गुरुजी परिवार में बहुत समस्याएं रहती हैं, बीमारी इत्यादि की समस्याएं रहती हैं। तो आपकी जो समस्याएं हैं उन सभी से मुक्ति दिलाने का आज एक मैं ऐसा सरल उपाय आपके लिए लेकर आया हूं जिसे कोई भी कर सकता है। उसे पुरुष भी कर सकता है, महिला भी कर सकती है, उसे बच्चा भी कर सकता है, उसे बड़ा भी कर सकता है। ये उपाय जोन भी करेगा उसे अपनी लाइफ में खुशियों की प्राप्ति होगी, उसे अपनी लाइफ में नई नई अच्छी गुड न्यूज़ मिलेंगी, लाइफ में पैसा भी मिलेगा और अच्छा खासा मान सम्मान भी लाइफ में प्राप्त होगा केवल इस एक उपाय के करने से। ये उपाय बहुत ही सरल उपाय और बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली उपाय है। आज से पहले हमारे जिन जिन भक्तों ने इस उपाय को किया है, परम पिता परमात्मा की कृपा से उन्हें इस उपाय को करने के बहुत ही सुंदर रिजल्ट प्राप्त हुए हैं और उनके लाइफ की जो प्रॉब्लम्स थी उन प्रॉब्लम्स से उन्हें बहुत हद तक छुटकारा भी मिला है। तो अगर आपकी भी कोई पारिवारिक, घरेलू, पर्सनल, फाइनेंशियली, हेल्थ से रिलेटेड कोई भी समस्या है तो आप इस उपाय को एक बार ज़रूर करके देखना और फिर देखिए आपको कितने अच्छे इसके रिजल्ट मिलते हैं। तो भगवान शंकर जी को प्रणाम करते हुए आज के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्युर्मुक्षीयमामृतात्। बोले शंकर भगवान की जय। तो प्यारे बंधुजनों, आज हम बात कर रहे हैं कि जैसा कि आपने एपिसोड के टीजर में देखा है, शनिवार के दिन कर देना यह एक काम मिलेगा जीवन की हर परेशानी से छुटकारा। हमारे हिंदू धर्म में वैसे तो सप्ताह के जो सातों दिन होते हैं, प्रत्येक का अपना एक अलग महत्व होता है और हर दिन की अपनी एक खासियत होती है, एक प्रभाव होता है। लेकिन सप्ताह के सातों दिनों में से शनिवार का जो दिन होता है उसे सबसे ज़्यादा शक्तिशाली, सबसे ज़्यादा प्रभावशाली और सबसे ज़्यादा अचूक रिजल्ट देने वाला दिन कहा जाता है। शनिवार के दिन जो भी टोटका, जो भी उपाय आप करते हैं, उसका 101% रिजल्ट आपको मिलता ही मिलता है। शनिवार के दिन किया गया उपाय कभी भी खाली नहीं जाता और शनिवार के दिन जो उपाय आप करोगे उसका जो रिजल्ट है वो भी आपको तुरंत प्रभाव से मिल जाएगा। तो ये आज का जो उपाय है ये शनिवार का ही उपाय है। इसे बड़े ध्यान से आपने समझना है और सच्चे मन से इस उपाय को करना है। परम पिता परमात्मा की कृपा से जो मनोकामना मन में रखकर इस उपाय को करोगे, आपकी वो मनोकामना जरूर पूर्ण हो जाएगी। तो चलिए शंकर भगवान को प्रणाम करें और बढ़ते हैं आगे। शंकर भगवान की जय। तो प्यारे बंधुजनों, किसी भी शनिवार की रात्रि से इस उपाय को आपने शुरू करना है। शनिवार की रात्रि को खाना खाने के बाद जिस टाइम आप भोजन कर लें, उसके बाद आपने एक मोटी रोटी बनानी है। जी हाँ, आटे की एक मोटी रोटी बना करके उसके ऊपर आपने सरसों का तेल डाल देना है। अब आपने इस रोटी के ऊपर शक्कर भी डालनी है। अगर गुड़ है तो वो सबसे ज़्यादा बेस्ट है, अगर गुड़ नहीं है तो गुड़ की जगह थोड़ी शक्कर आप डाल सकते हैं। अब आपने इस रोटी को घर से बाहर लेकर जाना है और काले रंग का कोई कुत्ता आप ढूंढिए। काले रंग का कुत्ता ढूंढने के बाद इस रोटी को आपने उस काले रंग के कुत्ते को खिलाना है। लेकिन रोटी खिलाने से पहले रोटी अपने हाथ में लेकर के रखें और अपने मन में अपनी मनोकामना का ध्यान करें। भगवान शनि का भी ध्यान करें कि हे शनि भगवान, आज शनिवार के दिन मैं काले कुत्ते को ये रोटी का दान कर रहा हूँ और मेरे मन की जो ये मनोकामना है, मेरे मन की जो ये इच्छा है, ये तुरंत प्रभाव से पूर्ण हो जाए। ऐसा ध्यान करने के बाद हाथ की जो रोटी है उसे आप काले कुत्ते को डाल देंगे और तुरंत प्रभाव से लौट कर घर आ जाएं। घर आने के बाद अच्छी तरह से अपने हाथ, पांव और थोड़ा अपने मुंह पर पानी का छींटा लगा लीजिए। लगातार नौ शनिवार यह कार्य, यह कर्म आपको करना होगा। बीच में कोई भी शनिवार मिस नहीं करना है। मैं आपको इतना विश्वास दिला सकता हूं कि अगर आपकी लाइफ की कोई बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम भी होगी तो इस उपाय को अगर आपने एक बार कर लिया तो आपके लाइफ की जो बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम है, बड़ी से बड़ी समस्या है, उससे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। प्यारे बंधुजनों, शनिवार का दिन बहुत खास होता है, मैं फिर आपको बता रहा हूं। और आज का जो ये उपाय मैंने आपको बताया है ये तो इतना ज़्यादा प्रभावशाली है जिसकी शब्दों में व्याख्या नहीं की जा सकती। तो प्यारे बंधुजनों, अगर आज के एपिसोड से जुड़ा हुआ आपका किसी भी तरह का कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना वह प्रश्न पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे अगले एपिसोड में मुलाकात होगी किसी और नए विषय के साथ। तब तक के लिए आप सभी भक्त हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और भगवान शंकर जी की कृपा आप सभी के ऊपर बनी रहे। मेरे साथ मिलकर के सभी भक्तजन भगवान श्री कृष्ण जी का ध्यान करेंगे। ओम करारविंदेन पदारविंदम मुखारविंदे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य वटेशयानं बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि। बोलिए श्री कृष्ण भगवान की जय।